बाय। सब जानना चाहते हैं। मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
भारतीय संविधान में महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार प्रदान किए गए हैं। आजाद देश की सरकारों ने भी इसके बाद महिलाओं के हितों में समय-समय पर अनेक कानून बनाए हैं। आंदोलनों के माध्यम से अपनी आवाज बुलंद करने का हक भी महिलाओं को प्रदान किया गया है। महिलाओं के हितों के लिए महिला आयोग का गठन भी किया गया है, जो महिलाओं के प्रति होने वाले अन्याय के लिए संघर्ष करती है। उनके कल्याण के लिए शासन और प्रशासन से संपर्क कर महिलाओं की समस्याओं का समाधान कराती है। बावजूद इसके कसक है। अगर कसक नहीं होता तो पुलिस को यूं आगे आकर उनकी सुरक्षा की बात करने की जरूरत ही नहीं थी। अदालतों को भी अनेक बार कदम उठाने पड़ रहे हैं।
मिहान के सेज में करीब 50 कंपनियों में उत्पादन कार्य जारी है। अनेक कर्मचारी यहाँ काम कर रहे हैं। कई महिलाएं भी है। कई कॉल सेंटर कंपनियां भी शुरू है, जहां पर रात की पारी में महिलाएं काम करती है। उनकी सुरक्षा व्यवस्था को लेकर पुलिस विभाग के पास कुछ शिकायतें पहुंच रही थी। क्षेत्र के पुलिस उपायुक्त लोहित मतानी ने इसे गंभीरता से लिया और मिहान में कार्यरत कंपनियों के पदाधिकारियों के साथ बैठक ली। बैठक में करीब 35 कंपनियों के पदाधिकारी शामिल हुए। पुलिस उपायुक्त मतानी ने कॉल सेंटर में रात की पारी में कार्य करने वाली महिलाओं की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर चिंता व्यक्त की। उन्होंने कंपनी के पदाधिकारियों से कहा कि वह उन्हें रात के समय पिकअप करे और ड्रॉप कराए, इससे उनकी सुरक्षा व्यवस्था को और मजबूती मिलेगी।
दरअसल इन कंपनियों में कार्यरत मजदूरों और ठेकेदारों के बीच भी कई बार अनबन होने के मामले सामने आते रहे। कर्मचारियों को लगता है कि कंपनियों के सुरक्षा गार्ड के भरोसे वे निश्चिंत नहीं रह सकते। पुलिस भी इस तथ्य से वाकिफ है, इसलिए पुलिस गश्त का भी फैसला लिया गया है। कुछ जगहों पर पुलिस चौकी बनाए जाने का प्रस्ताव भी बैठक में रखा गया। खासकर एम्स के अंदर पुलिस चौकी के लिए जगह उपलब्ध कराने की बात बैठक में की गई। इस पर उपायुक्त मतानी ने कहा कि जरूरत पड़ने पर संबंधित थाने की पुलिस भी कंपनी में मदद के लिए पहुंचेगी, लेकिन मिहान थाना उक्त क्षेत्र में प्रस्तावित है। खापरी के पास एक जगह पर भी विचार किया गया था जो मिहान थाना बनाने के लिए उपयुक्त है। जानकारों के अनुसार प्रस्ताव ठंडे बस्ते में है। मिहान में जैसे जैसे नई कंपनियां शुरू होगी तब यहां पर थाना बनाने की आवश्यकता जरूर होगी। मिहान थाना बन जाने पर हिंगना थाना का बोझ काफी कम हो जाएगा।
प्रयास सराहनीय है, क्योंकि कामकाजी महिलाओं के साथ जाति की बातें अक्सर आती रहती है। उन्हें बाहरी और भीतरी दोनों ही स्तर पर खुद को महफूज रखने की चिंता होती है। अतिशिक्षित परिवारों एवं उच्च शिक्षित परिवारों की महिलाएं पहले से ही उच्च पदों पर आसीन होकर कामकाज करती रही है और जहाँ तक उच्च शिक्षित परिवारों की महिलाओं की बात है तो उन परिवारों में महिलाएं अपेक्षाकृत हमेशा से ही सम्मान प्राप्त रही है। परंतु मजदूर वर्ग में शिक्षा के अभाव में रूढ़िवादी समाज के कारण आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर होते हुए भी अपमानित होती रही है और आज भी विशेष बदलाव नहीं हो पाया है। अधिकारों के प्रति जागरूक होने और शिक्षित होने के चलते मध्यवर्गीय परिवार की कुछ महिलाएं भी नौकरी, दुकानदारी अर्थात व्यापार, ब्यूटी पार्लर जैसे व्यवसायों में लग गई है।
समस्या उन मध्यम वर्गीय परिवार की महिलाओं के साथ है जिनके पास बाहर निकलने के अलावा कोई चारा ही नहीं है। इनकी कुल भागीदारी 27% के आसपास बताई जाती है। सवाल इनकी सुरक्षा का ही है, क्योंकि अपेक्षाकृत अभाव की जिंदगी से लड़ती हुई ये ऊपर उठने की कोशिश करती है। एक रिपोर्ट के अनुसार रात की शिफ्ट में काम करने वाली 86% से ज्यादा महिलाएं उचित परिवहन व्यवस्था न होने की वजह से परेशानी का सामना करती है। छोटी कंपनियों में काम करने वाली महिलाओं के खिलाफ मानसिक उत्पीड़न के अपराध सबसे ज्यादा 21% दर्ज किए गए हैं। इसके बाद मझोले वर्ग की कंपनियों में 14% और बड़े पैमाने की कंपनियों में 8% इस तरह के मामले सामने आए हैं। महिला के लिए नियोक्ता भी सहज नहीं दिखता, जबकि हमारे देश के कानून में महिलाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी नियोक्ता पर होती है।
दिसंबर 2013 में गुजरात हाईकोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला सुनाते हुए प्रदेश में महिलाओं के रात में भी काम करने की राह आसान की थी। कोर्ट ने फैक्ट्री एक्ट की उस धारा को असंवैधानिक ठहराया था जो फैक्ट्री में महिलाओं के रात में काम करने को प्रतिबंधित करती है। सौराष्ट्र की कुछ कामकाजी महिलाओं व महिला संगठनों ने फैक्ट्री एक्ट की धारा सड़सठ वन बी को चुनौती दी थी। हाईकोर्ट ने फैक्ट्री मालिकों एवं सरकारों के लिए गाइडलाइन भी जारी की थी। इसके मुताबिक नाइट शिफ्ट में काम करने वाली महिलाओं को घर से फैक्ट्री तक लाने, वापस ले जाने का इंतजाम किया जाए। वहीं सरकार ने कहा था कि सुरक्षा और सुविधाओं की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए फैक्ट्री मालिक को नाइट शिफ्ट की इजाज़त दी जाए।
देश में जब से IT और बीपीओ इंडस्ट्री ने कदम रखा, नाइट शिफ्ट का चलन तब से बढ़ गया। शुरू में महिलाएं बेधड़क होकर रात में काम करती थी, लेकिन कुछ महिलाओं को आपराधिक तत्वों ने निशाना बनाया और हालात तेजी से खराब हुए। 2005 में 24 वर्षीय प्रतिभा मूर्ति बेंगलुरु स्थित अपने office HP global soft call centre से घर लौट रही थी, तभी उसे ले जा रही कैब के ड्राइवर ने ही उसके साथ दुष्कर्म किया। जुलाई 2006 में 32 वर्षीय तान्या बनर्जी के साथ भी ऐसा ही हुआ।
वे अपनी कंपनी एविवा 24/7 से लौट रही थी, तभी कैब के ड्राइवर और उसके साथी कर्मचारी ने दुष्कर्म के बाद उसकी हत्या कर दी। 2005 और उसके बाद हुई दुष्कर्म की वारदातों से सबक लेते हुए IT कंपनियों ने अपने स्तर पर कई अहम कदम उठाए हैं, जिनसे रात में काम करने वाली महिलाओं का विश्वास बहाल होने में कुछ हद तक मदद भी मिली है। अधिकांश कंपनियों ने अपने कर्मचारियों को घर तक छोड़ने की सेवाएं भी शुरू कर दी है। महिला कर्मचारियों वाली कैब में सुरक्षाकर्मी भी तैनात किए जाते हैं। जिस कैब में महिला कर्मचारी जाती है उसमें पुरुष कर्मचारी नहीं बैठाए जाते। 2006 की अपनी रिपोर्ट में महिला आयोग ने इस तरह की व्यवस्था पर संतोष जाहिर किया था।
एसोचैम ने एक रिपोर्ट में कहा था कि ऐसी घटनाओं से महिलाओं का आत्मविश्वास डिग गया है, खासतौर पर उन महिलाओं का जो काम कर रही है। दिल्ली ही नहीं बल्कि चेन्नई, बेंगलोर, मुंबई, हैदराबाद, पुणे, अहमदाबाद, लखनऊ, जयपुर और देहरादून जैसे शहरों में भी ऐसा ही हाल है। Associated Chamber of Commerce and Industry of India की एक सर्वे रिपोर्ट के अनुसार देश के तमाम बड़े शहरों में नाइट शिफ्ट करने वाली करीब तिहत्तर प्रतिशत महिलाएं खुद को असुरक्षित महसूस करती है। देश भर के दस बड़े शहरों में छोटी, मझोली और बड़ी फर्मों में काम करने वाली 2000 से ज़्यादा महिलाओं से मिली जानकारी के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया था।
बीते कुछ सालों में महिलाओं के खिलाफ अपराधों की प्रकृति में ज्यादा जघन्यता देखी गई है। हैदराबाद में एक पशु चिकित्सक से बलात्कार और उसे जलाकर मार डालने की घटना के बाद जब पुलिस ने आरोपियों को कथित मुठभेड़ में मार डाला, तब भी कहा गया था कि ऐसी सख्ती से बाकी अपराधियों के हौसले कमजोर होंगे। लेकिन हैदराबाद की घटना के बाद कम से कम दर्जन भर घटनाएं सामने आ चुकी है। हाल ही में उन्नाव में एक युवती को बलात्कार के बाद जला दिया गया। इसके अलावा त्रिपुरा के अगरतला में एक लड़की से सामूहिक बलात्कार के बाद जिंदा जला दिया गया। वहीं बिहार के मुजफ्फरपुर में घर में अकेली युवती को बलात्कार में नाकाम रहने पर युवक ने आग लगा दी। इस तरह की घटनाएं आखिर क्या संकेत देती है? तमाम दावों और कोशिशों के बावजूद भी महिलाओं के साथ घटित ऐसे अपराध क्यों बढ़ते जा रहे हैं? उसका स्वरूप पहले से भी विकृत क्यों होता जा रहा है?
दिल्ली में निर्भया मामले के बाद यूपीए सरकार के दौरान महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के मकसद से निर्भया कोष गठित किया गया था, लेकिन पिछले हफ्ते सरकार ने संसद को बताया कि अब तक इस कोष की करीब इक्यानवे फीसदी राशि का इस्तेमाल ही नहीं किया जा सका। कई राज्यों ने तो इस कोष का पैसा बिल्कुल ही खर्च नहीं किया। सवाल है कि जब सरकारें खुद महिलाओं को सुरक्षित माहौल मुहैया कराना अपनी जिम्मेदारी या सरोकार नहीं मानती है, तो फिर किससे उम्मीद की जाएगी? महिलाओं के लिए न केवल हर जगह असुरक्षा के हालात बने हुए हैं, बल्कि यौन हिंसा के अपराधों के बाद पुलिस का रवैया बेहद लापरवाही भरा होता है। कई स्थितियों में तो पुलिस पीड़ितों के खिलाफ ही नजर आती है। जब आम लोगों के बीच कड़ी प्रतिक्रिया उभरती है, तब पुलिस आनन फानन में ऐसी कार्रवाई करती है जिस पर कई बार गंभीर सवाल उठते हैं। जाहिर है, जो महकमा महिलाओं के खिलाफ अपराधों पर लगाम लगा सकता है, उसे भी अपनी ड्यूटी के प्रति जिम्मेदार बना पाना संभव नहीं हो सका है।
इसके अलावा काम के दौरान यौन उत्पीड़न असामान्य बात नहीं है और हमारे सामने कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के विभिन्न मामले आते हैं। सन 2013 में भारत ने आखिरकार कार्यस्थल पर महिला कर्मचारियों के खिलाफ होने वाले यौन उत्पीड़न की रोकथाम करने के लिए अपना कानून अधिनियमित किया। ये कानून विशाखा और अन्य बनाम राजस्थान सरकार के मामले में भारतीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए ऐतिहासिक फैसले के लगभग 16 साल बाद अधिनियमित किया गया। विशाखा निर्णय ने कार्य करने के दौरान किए गए यौन उत्पीड़न के संबंध में शिकायतों का निवारण करने और काम करने वाली महिलाओं के लैंगिक समानता के अधिकार को लागू करने के लिए एक तंत्र प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश निर्धारित किए थे, जिनका पालन करना प्रत्येक नियोक्ता के लिए अनिवार्य है। यौन उत्पीड़न अधिनियम के अधिनियम तक होने तक संगठनों से दिशा निर्देशों का पालन करने की उम्मीद थी, लेकिन ज्यादातर मामलों में वो ऐसा करने में नाकाम रहे।
बहस इस बात की नहीं कि महिलाओं युवतियों को सुरक्षा किस तरह प्रदान की जाए। बहस इसकी भी नहीं कि अमुक क्षेत्र हमारे दायरे में नहीं आता। बहस इस बात की है कि इसका अंत कैसे हो। पुलिस की सक्रियता काबिल तारीफ है, लेकिन पूरे समाज को इसके लिए आगे आना होगा। मानना होगा कि आज किसी की भी बारी हो, कल हमारे घर की भी हो सकती है। महिला सुरक्षा की भावना हर चिंतन में झलकना जरूरी है। चिंता मात्र इसका समाधान नहीं, असली समाधान उस व्यवधान को दूर करने में है जो महिलाओं के आगे अक्सर आती है।
महिलाएं महफूज रहे, देश के विकास में उनकी भागीदारी महफूज की जाती रहे, तभी समाज महिलाओं की नजर में सम्मान के काबिल होगा। याद रखें, भारतीय समाज ने हमेशा से ही नारी को पूजने का धर्म निभाया है। इस धर्म पर संकट न आए। समस्या ज्वलंत है, मुद्दा भी गंभीर है, इसलिए सभी का साथ जरूरी है। इस मंथन के साथ एक और सामाजिक सरोकार को लेकर हम आएंगे आपके पास। तब तक बने रहे हमारे साथ।